Hey guys, हाय। आज nta का एक press conference हुआ था और आ, उसके बाद बहुत सारे क्लैरिफिकेशंस बाहर आए हैं। आज हमें ये समझना है कि भाई उसमें जो क्लैरिफिकेशंस निकले वो सेटिस्फाइड है कि नहीं, है ना। और ये जो हमारी जस्टिस की लड़ाई है 2024 के बच्चों के लिए, और ये दोबारा हिस्ट्री रिपीट ना हो जब 2025 में बच्चे NEET एग्जामिनेशन देंगे, 2026 में NEET एग्जामिनेशन देंगे, उसके लिए हमारी जो है लड़ाई चल रही है, होपफुली एक you know justified होगी, होपफुली सारे बच्चों को जस्टिस मिलेगा, होपफुली सारे बच्चे जो अपने अपने uh, uh, भविष्य को लेकर अभी थोड़ा सा डाउटफुल हैं वो सारी चीजें क्लियर होंगी। बट uh, इस press conference के बाद भी मुझे uh, इतना क्या कहते हैं कॉन्फिडेंस नहीं आया हुआ है कि भाई चीजें सुलझी हैं। एक बार देख लेते हैं कि भाई press conference से पहले क्या सीन था और press conference के बाद क्या फैसला निकाला nta ने छोटे से वीडियो में। अगर अच्छा लगता है वीडियो तो शेयर जरूर करना और सबको बताना कि भाई ये चीज चल रही है हमारी, ठीक है। और प्रार्थना ये कि भाई हर एक बच्चे को जस्टिस मिले, चाहे वो इस साल का हो, आने वाले साल का हो, उसके बाद का हो, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। तो अब तक का जो डेटा मिला है ये क्लियरली बताया जा रहा है कि भाई अब तक क्या हो रहा था। तो nta ने एक्सप्लेनेशन दिया था ग्रेस मार्क्स के ऊपर। तो देखो प्रॉब्लम्स क्या क्या थे, दोबारा बताता हूं आपको। एक प्रॉब्लम था कि भाई एक ही सेंटर से बहुत सारे टॉपर्स निकल रहे हैं, एक ही सेंटर से जो आसपास बैठे भी हुए हैं एक ही सेंटर में उनसे बहुत ज्यादा टॉपर्स निकल रहे हैं। बहुत सारे बच्चों के सरनेम नहीं है, बहुत सारे बच्चों को 718, 719 ऐसे मार्क्स आए हुए हैं जो पॉसिबल नहीं है, है ना। और ऐसे देखें तो बहुत सारे बच्चों को ग्रेस मार्क्स मिला हुआ है based on loss of time. आ, कुछ सेंटर्स में जो लॉस ऑफ टाइम की वजह से जो ग्रेस मार्क्स मिले थे, आ, उस वजह से बहुत सारे बच्चे टॉपर्स बने। 44 of them have become toppers because उनको ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम्स हमारे NEET के इस बात के रिजल्ट में आए हुए हैं, ठीक है। तो इसके बेसिस में nta ने कुछ दिन पहले एक प्रॉपर you know एक क्या कहते हैं प्रेस नोट रिलीज किया था, जिसके बारे में हमने एक वीडियो बनाई थी और उसको तो भाई हमने पूरा समझ लिया था कि ये तो बिल्कुल भी you know unsatisfactory point of view पे आपका जो आप समझाने की कोशिश कर रहे हो हमें समझ तो नहीं आ रहा और हमें फेयर भी नहीं लग रहा है, ऐसे हमने क्लियरली वीडियो बताया था, ठीक है। तो उसके बाद nta ने डिसाइड किया कि भाई एजुकेशन मिनिस्ट्री पूरा uh, बैठेंगे और एक press conference होगी 2024 के रिजल्ट के ऊपर, और आज 2 बजे uh, वो press conference बैठी है, ठीक है। Press conference on NEET 8 June 2024, जहां पर nta के सारे सारे बड़े अध्यक्ष यहां पर बैठे हुए हैं, अगर आप देखोगे, और सारे क्वेश्चन का जवाब देने की कोशिश कर रहे हैं। अब इस press conference में कौन-कौन बैठा था? हमारे NEET 2024 press conference is in progress. Subodh Kumar Singh ji, director general NTA, director DG जी बैठे हुए nta के, reiterated that NEET 2024 has been conducted with full integrity. वो अभी भी ये कह रहे हैं कि वह पेपर कहीं पे भी लीक नहीं हुआ है, the paper has not leaked at all. उनका अभी भी यही स्टैंड है कि NEET examination has been conducted with full integrity, there has not been any paper leak, वो अभी भी यही कह रहे हैं, ठीक है।
उसके बाद अपडेट यही आई हुई है कि number of candidates higher in particular centre, कि भाई कुछ सेंटर्स में से कैसे इतने सारे बच्चे, uh, you know top कर जा रहे हैं, ऐसा कैसे हो रहा है। तो इस बेसिस में उनका यह कहना है कि भाई answering question on why so many NEET 24 toppers appeared from a same centre, Subodh Kumar Singh ji said that NTA investigated the centre details, NTA ने सेंटर के डिटेल्स को इन्वेस्टिगेट किया and it was found out that the number of candidates was higher in that centre. उस सेंटर में से जितने बच्चे अपीयर कर रहे थे NEET एग्जामिनेशन उनका नंबर ज्यादा था, जिस वजह से the average and also the average quality of the candidates was higher, यानी कि जो बच्चे एग्जाम लिख भी रहे थे उनकी एकेडमिक क्वालिटी और एकेडमिक एक्सेलेंस और एकेडमिक एफिशिएंसी, जैसे nta कहना चाहती है एफिशिएंसी, uh, वाज हायर, जिस वजह से वह उस सेंटर में से मल्टीपल टॉपर्स निकले हैं। ठीक है, ये उनका अभी भी यही कहना है कि भाई ये बच्चों के ऊपर है, क्योंकि बच्चे इतने अच्छे से पढ़कर आए थे और साथ ही साथ कि भाई, आ, जो बच्चे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो एग्जामिनेशन सेंटर में एग्जाम दे रहे थे उन पर्टिकुलर सेंटर्स में जहां पर, आ, आ, इतने टॉपर्स निकले हुए एक ही सेंटर से, उसका रीजन ये कि भाई बच्चे अच्छे से पढ़कर आए थे और बच्चे ज्यादा में आए थे, इस वजह से इतने टॉपर्स निकले हुए, ऐसा nta कह रहा है अभी भी, जो एग्जैक्टली प्रेस नोट में लिखा हुआ था। सो I am assuming कि भाई अभी भी ये जो सवाल का जवाब है ये हम सबको अभी भी अनसेटिस्फैक्टरी लग रहा है कि ऐसा कैसे ही हो सकता है कि भाई एक सेंटर से इतने सारे टॉपर्स निकल जाए बेस्ड ऑन the fact कि भाई कुछ नंबर ऑफ स्टूडेंट ज्यादा आए हैं एग्जाम लिखने के लिए उस साल और बच्चों की एवरेज क्वालिटी बढ़ गई है। तो वही बात होगी ना, पिछले साल 2 ऑल इंडिया रैंक्स थे, इस साल 67 है। क्यों हुआ? क्योंकि पिछले साल 20 लाख बच्चों ने NT, अ, NEET एग्जामिनेशन दिया था, इस साल 24 लाख बच्चों ने दिया था। तो 20 से 24 लाख के ग्रोथ में 16% तक ग्रोथ होता है, तो भाई 2 ऑल इंडिया रैंक में भी 16% है, चलो डबल कर दो 30% है, अब भाई ट्रिपल कर दो 90% ग्रोथ मान लो आप ऑफ ऑल इंडिया रैंकर्स, 2 से 90% ग्रोथ आपका 67 ऑल इंडिया रैंक्स नहीं होती है, ऐसे नहीं हो पाता। ठीक है, ये मैथ्स लॉजिकली बैठ नहीं रही है भाई, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। अब वो प्रॉब्लम क्या है, उसको वो जो रूट कॉज है वो फाइंड आउट हम अभी भी नहीं कर पा रहे हैं। हम, हमने सबने क्वेश्चन रेज कर लिया है और मेरे ख्याल से अभी भी वो रूट कॉज फाइंड करने के लिए कोई खड़ा नहीं हुआ है, है ना। अब आगे बढ़ते हैं। अब grievance redressal committee examining complaints on NEET 24 result. तो आपके क्या कहते हैं, nta ने ग्रीवेंस, आ, रिड्रेसल कमेटी बनाई हुई है जो आपके सारी ग्रीवेंसेस को, आ, देख रहा है और सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, NTA stated that the NEET 24 grievance redressal committee is examining all the complaints or the issues submitted regarding the result controversy. The authorities have already taken actions and will take necessary measures if proven. मतलब अगर प्रूव हो जाती है चीजें तो फिर वो मेजरमेंट लेंगे। NEET 24 ग्रेस मार्क्स फॉर्मूला, ठीक है, ग्रेस मार्क्स क्यों दिए गए थे उस बेसिस में, the marks vary from candidate to candidate, the criteria taken into consideration were the amount of loss of time, the efficiency of candidates, average speed of candidates and other areas not revealed by NTA। ठीक है, nta ने <laughs> खुद बोल दिया कि भाई there are other areas which are not revealed by us, जहां जिसके वजह से हमने उनको ग्रेस मार्क्स दिया हुआ है। इसका क्या मतलब होता है? What are those other areas which are not revealed by NTA? You have loss of time. ठीक है भाई, कुछ बच्चों का एग्जामिनेशन सेंटर में प्रॉब्लम की वजह से, आ, you know loss of time हुआ। अब इस लॉस ऑफ टाइम के वजह से कुछ बच्चे जिनको ग्रेस मार्क्स मिले हैं, 44 स्टूडेंट्स हैव स्कोर्ड 720 आउट ऑफ 720। ये कैसे हो सकता है? 44 बच्चों को ग्रेस मार्क्स की वजह से 720 आउट ऑफ 720 कैसे मिल सकते हैं? मतलब I hope you understand what my point is, है ना। फिर it is based on the efficiency of candidates, average speed of candidates, मतलब average speed, efficiency, average speed आपको बच्चों को कैसे समझ में आ रहा है? How do, because this is not an online examination. आपका NEET examination is an offline examination. How do you understand what is the average speed of a candidate for attempting questions? By calculating how many questions the students have, uh, completed within the amount of time they were awarded. और उसके बाद फिर उन्होंने फिर जो बाकी टाइम उनका वेस्ट हो उसकी वजह से आपने उनको ग्रेस मार्क्स दिया इतने कि वो 720 आउट ऑफ 720 स्कोर करें। So the ideology behind it, the principles behind it still very unclear guys. तो फिर आगे बढ़ते हैं, फिर सवाल फिर ये उठा कि भाई 1600 NEET 2024 candidates complaints to be addressed within next week. तो 1600 बच्चों ने कंप्लेंट्स रेज किया हुआ है। NTA stated that as many as 1600 candidates have raised complaints which will be investigated and addressed within 1 week so that the counseling or the admission schedule is not hampered. सिर्फ 1600 बच्चों ने, आई थिंक भाई हम सबने क्या कहते हैं इन सारे कंप्लेंट्स को कंसिडर, मतलब कंप्लेंट प्रॉपर मेरे ख्याल से ऑफिशियल कंप्लेंट्स होंगे, है ना। तो भाई जिन्होंने कंप्लेंट नहीं किया है I think you should start complaining right now, है ना। अब उसके बाद now why NEET 24 result was declared in advance. तो भाई हमारा जो रिजल्ट है NEET का वो जून, uh, uh, 14 को आना चाहिए था, लेकिन क्यों फिर इसको इलेक्शन के साथ मिक्स कर दिया गया, है ना। तो ये भी एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी निकल के आ रही थी भाई क्यों इलेक्शन के साथ मिक्स कर दिया, क्योंकि हमें पता था क्या कि भाई ऐसी सारी सारी चीजें होंगी तो इलेक्शन के रिजल्ट के दौरान अगर हम उसको रिजल्ट करेंगे तो बहुत सारी चीजें दब जाएँगी। क्या ऐसी बातें हो रही थी, बहुत सारी जगहों पे ऐसा बताया गया था। तो उसका भी जवाब आपके nta ने दिया हुआ है, क्योंकि रिजल्ट को प्रीपोन करना भाई साहब ये तो चमत्कार है, है ना। तो क्या है भाई, To answer the question about why the NEET 24 result was announced in advance, NTA stated that the result was declared as soon as it was ready. But उसमें भी सवाल उठे थे कि भाई जब आपका आंसर कीज जून 3 को निकले थे तो जून 4 को रिजल्ट कैसे निकला, कुछ तो गैप होना चाहिए ना। 28 मई को जब प्रोविजनल आंसर कीज निकले थे तो 12 से 13 हजार बच्चों ने ए, बहुत सारे सवालों के ऊपर आ, क्या किया था भाई, आ, रेस किया था, आ, क्लेम, क्लेम रेस किया था कि भाई ये तो जवाब गलत है, इसको सीधा करो। सीधा करके जून 3 को आपने आ, क्या कहते हैं कंप्लेन रेस हुआ, 1 जून तक कंप्लेन रेस हुआ, उसके बाद 3 जून को आपने नया आंसर की निकाला और 4 को रिजल्ट। तो या तो आपके पास रिजल्ट ऑलरेडी रेडी थे या तो कुछ तो प्रॉब्लम है, समझ रहे हो आप, ठीक है। और there was no other intention to hide any malpractice. NTA has released the results of JEE Main 2024 first phase within 11 days, so it is nothing unusual. The date mentioned earlier was an indication of when to expect the NEET 24 results, stated NTA DG Subodh Kumar Singh ji. मतलब ये तो वो सीबीएसई वाली बात होगी ना कि भाई, आ, सीबीएसई ने बोला कि 20 मई के बाद रिजल्ट आएगा और 12 मई को रिजल्ट आ गया, है कि नहीं। लेकिन मतलब वही, वही सेम इंडिकेशन nta भी यही बोले कि भाई जून 14 को रिजल्ट होने वाला था, हमने पहले निकाल दिया, जैसे सीबीएसई ने निकाला, बेसिकली वही बात हो गई। बट अलग सी बात है कि भाई सीबीएसई में ये जो प्रॉब्लम्स थी वो दिखी नहीं हमें, ठीक है। अब आगे, Will re-NEET happen in 2024? NTA has indicated Chances are low that NTA will conduct re-NEET. Re-NEET तो नहीं हो रहा ऐसा वो कह रहे हैं। However, the final decision will be based on the recommendations of the NEET 2024 Grievance Redressal Committee. जो कमेटी बैठ रही है उनके बेसिस में जो प्रूफ चीजें प्रूफ होंगी उसके बेसिस में ये कंडक्ट होगा कि भाई री NEET होने वाला है कि नहीं। ठीक है बच्चों, अब आगे आखिरी चीज है मेरे ख्याल से, how many stud-, how many members are there in NEET 24 Grievance Redressal Committee? NTA said that 4 members are in the NEET 24 Redressal, uh, Grievance Committee. ये बात वो कह रहे हैं कि चार बच-, चार लोग हैं। ठीक है, okay. 8 NEET 24 toppers from single center, ये कैसे हुआ? वही, वही सेम चीज बोलेंगे कि भाई, uh, NTA said that it has investigated the matter, nothing suspicious was found. Nothing suspicious was found. Wow. 8 candidates with same sequence starting with 230701, ये तो हमारा वही 62 से लेकर 68 तक जो हमारा ये, ये वाला है ना, ये वाला जो नंबर है, ये नंबर के बाद सारे बच्चे रैंक में हैं। कैसे हो गया है ना, वो सारे के सारे एक ही सेंटर से। ओ my God, ये 44, 44, uh, uh, candidates got full marks after revision of marks, ये भी हमने देख लिया अभी, है ना, इसके बारे में हमने बात कर ली है। ठीक है, तो ये अभी तक हमारे लाइव अपडेट्स है गाइस। इसके बारे में उन्होंने क्या बोला था? NTA stated regarding high number of perfect scores, that is 70 to 73, it has been found that there are 67 candidates with full marks this year. However, 44 of these 67 can, uh, are attributed to revision of one physics answer key, for which now 2 options have been taken as correct. ठीक है, तो या तो उन बच्चों ने, अ, इस सवाल का जवाब ग-, मतलब यार करेक्शन की वजह से 44 बच्चों को 720 और 720 मिल गया। Wow, very interesting, very interesting. तो ये सीन गाइस अब तक के लेटेस्ट अपडेट्स हैं, 4:47 पीएम तक का अपडेट है ये। तो, अ, हम देखेंगे। और ये, ये वीडियोस मैं अभी क्यों कर रहा हूं अभी यहाँ पर, क्योंकि देखो सिंपल सी बात है, 2024 का तो हम फाइट कर ही मार, मार ही रहे हैं, ये सेम चीजें रिपीट ना हो इस वजह से अब हमें खड़ा होना बहुत जरूरी है। और इसी वजह से ये वीडियोस मैं अभी इस चैनल पर कर रहा हूं फिलहाल, क्योंकि अगर हम ये, ये कदम अभी नहीं उठाएंगे तो अगले साल फिर यहीं दोबारा खड़े होंगे शायद, who knows, है ना, शायद उसके साल बाद भी खड़े हो। तो हमें इसी साल इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करनी है। 2024 के बच्चों के साथ भी खड़ा रहना है और 25-26 वालों के साथ ये होना, इसलिए 25 और 26 वाले बच्चों आपको भी अपने साथ और इन 24 के बच्चों के साथ भी खड़ा रहना है। तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा बच्चों, है ना। और क्या आपको अभी भी लगता है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है? Do let me know in the comment section. Peace.